इस घटना से वहां के निवासियों में जबर्दस देहशत है जमीन फटने की सूचना मिलने के बाद मौके पर S.E.C.L. की रेस्क्यू टीम पहुंची है वही मुखे घटनास्तल के दोनों और से यातायाद बंद कर दिया गया है भागे निवासि देहशत में सामान घर से बाहर निकाल रहे है वही कई अधिकारी और जन प्रतीनी दी भी मौके पर पहुंचे है आपको बता दे कि इलाके में पहले कुरासिया अंडर ग्राउंड माइन्स चलती थी आशंका जताई जा रही है कि इसी के चलते जमीन फट गई है सुरक्षा के मदे नजर CCL की टीम द्वारा रेस्क्यू किया जा रहा है आपको बता दे कि करीब एक दशक पूर्व ऐसी घटना हो चुकी है फिलाल शेत्र में जमीन फटने की घटना का सही कारण तो पता नहीं लग पाया है वेग्यानिकों के मताबिक ये दरार किसी भूगर भी हलचल का परिणाम हो सकती है लोगों का ये भी कहना है कि कुछ दिन पूर्व आए भूकंप के बाद ही दरार आई है जिस जगह पर दरार आई है उस तरफ ग्रामीन अक्सर आते जाते नहीं है शुक्रवार को कुछ बच्चे उस और गए थे तब इस बात की जानकारी सामने आई इसके अलावाज जादातर लोग इसे अत्यधिक भूजल दोहन का परिणाम मान रहे है लोगों का कहना है कि शेत्र में हो रहे इस तरह की घटनाए किसी आपदा का पूर्व संकेत है सरकार को इसकी गहराई में जाना चाहिए बताते चले कि 36 गड़ के कोरिया के हल्दी बारी इलाके में कई जगह पर जमीन फट गई है स्टेट बैंक वे मकानों में भी दरारे आ गई है जैसे ही इस मामले की सूचना ऐसी सील की रेस्क्यू टीम को मिली वो मौके पर पहुँच गई कई अधिकारी और जन प्रतीनी धी भी मौके पर पहुँचे कोरिया से समाधाता राजु शर्मा की रिपोर्ट ऐसे ही लेटेश को बरे पाने के लिए बेल इकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइख, शेर और सब्सक्राइब करें थैन्ने वाल झाल